तो हेलो गाइस, कैसे हो? Welcome back to our new video. और आज हम लोग दोबारा से खेलने वाले हैं GTA 5 tipson बनकर। और गाइस आप लोगों को पिछली वाली वीडियो के अंदर याद होगा मैंने rope hero की 206 की 6 हड्डियां तोड़ दी थी, बट यार वहां पर rope hero को तो कुछ भी नहीं हुआ था। तो आज हम लोग वही सेम चीज अपने tipson के ऊपर करने वाले हैं। हम लोग tipson की भी 206 की 6 हड्डियां तोड़ने वाले हैं। तो अभी फिलहाल मैंने तीन तीन खतरनाक गुस्से वाले हल्के के पास कॉल कर दी है tipson की हड्डियां तोड़ने के लिए, और वो हल्के यहाँ पर आते ही होंगे और आते ही भाई साहब tipson की सारी हड्डियां तोड़ डालेंगे। तो आप लोग इस वीडियो को एकदम एंड तक देखना, ये वीडियो बहुत ज्यादा तगड़ी होने वाली है। इतना यहाँ पर वो तीनों हल्क पहुंचते हैं, आपको बस एक छोटा सा काम करना है। tipson की टी शर्ट के कलर के जैसा आपको नीचे एक सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा, उसको जल्दी से दबा दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और गाइस आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार फटाफट से आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दो। मुझे आप लोगों की लाइक देखकर ना बहुत ज्यादा खुशी होती है, ठीक है। तो अभी फिलहाल मैं ढूंढता हूँ उन हल्क को, अभी तक नहीं आया यार, बहुत ज्यादा टाइम हो गया। हाँ तो भाई साहब tipson को धो डाला, देखो तीनों हल्क आ गए यहाँ पर। अबे भाई <laughs> ये तो tipson को भाई उठने भी नहीं दे रहा है, इसने अपने हाथ में उठा लिया। ओ भाई साहब कहां पर फेंक कर मारा, ये देखो भाई। ओ अबे यार रुक तो जाओ एक मिनट, ये तो भाई साहब भूस भर देगा आज तो मुझे लगता है। tipson गया भाई साहब, गलत के हाथों में फंस गया tipson. पिछली बार rope hero तो बच गया, मुझे नहीं लगता कि इस बार ये tipson बच पाएगा। अबे हल्क भाई साहब एक मार रहा है तो एक। अरे भाई इन तीनों ने tipson का कैसे भूस भर रखा है। ट्रेन आ रही है यहाँ पर, ट्रेन के नीचे मत फेंक देना tipson को वरना कट जाएगा। ओ भाई हल्क ने तो यहाँ पर ट्रेन को भी तोड़ डाला और कहां पर उठाकर फेंका tipson को। देखो ये हल्क ना तीनों आपस में लड़ रहे हैं tipson को मारने के लिए कि पहले मैं मारूंगा और पहले मैं मारूंगा। देखो आपस में भी लड़ रहे हैं। ओ भाई आज तो tipson गया। tipson कम ऑन मेरे भाई, तू भी कर सकता है, तू भी मार हल्क को। भाई <laughs> tipson को कहां कहां की सैर करा रखी है।
अरे बचा ले, अरे अरे देखिए कौन कौन है, अरे बचा ले।
गाइस आपका क्या ओपिनियन है, क्या ये tipson इन तीनों हल्क के हाथों में से बच पाएगा? क्या ये तीनों हल्क इस tipson को मार डालेंगे? जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में जाके बताओ, जल्दी से लिख दो गाइस कमेंट बॉक्स में। और आज तो भाई साहब मुझे लगता है ये तीनों हल्क ना बहुत ज्यादा गुस्से में आए। देखो भाई उड़ उड़ के, अभी आप लोगों ने देखा ना tipson को कैसे हवा में फ्लाई कर करके मार रखा था। ओ भाई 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 उठने भी नहीं दे रहा है, अभी तो tipson ठीक से खड़ा भी नहीं हो पाया। देखो ऊपर लटक गया tipson इसके, ले भाई ऊपर से उठा लिया। आपस में लड़के मर गए भाई, एक हल्क तो मर गया आपस में लड़के। अभी ये दो हल्क बचे हैं भाई, tipson को मारने के चक्कर में आपस में एक हल्क लड़के मर गया। देखो यहाँ पर अब ये दो ही हल्क बचे हैं। अब देखते हैं क्या ये दो हल्क भी आपस में लड़के मर जाएंगे। भाई साहब आप लोग जरा यहाँ पर देखो tipson को कैसे पटक पटक के मार रखा है, लेकिन अभी तक यार tipson के ऊपर ना एक स्क्रैच तक नहीं आई।
देखो कहाँ कहाँ पर उठा उठा कर फेंक रखा है। मुझे तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मजा आ रहा है हल्क की और tipson की फाइट देखने में। यार यहाँ पर tipson के ऊपर असर क्यों नहीं हो रहा है? हल्क ने tipson की बहुत बुरी तरह से बैंड बजा दी, लेकिन tipson फिर से खड़ा हो जाता है, इसको कुछ हो ही नहीं रहा है। मुझे लगता है अभी तक tipson की एक भी हड्डी नहीं टूटी है। यहाँ पर देखो ये हल्क भी भाई आपस में टकरा गए। ओके ए भाई इधर से वो लात मारता है तो उधर से वो उठा के फेंकता है। ये आ गया फिर से दोनों हल्क। ओ भाई ये फेंक के मारा। गाइस यार यहाँ पर देखो एक पुलिस का हेलीकॉप्टर भी आ गया है। हल्क उस हेलीकॉप्टर को उठा लाया। ओ भाई tipson को ऊपर मत मार देना भाई साहब, वरना tipson भी ब्लास्ट हो जाएगा हेलीकॉप्टर के साथ। ओके यहाँ पर तो बच गया। अब गाइस यार हल्क से पिटते पिटते ना बहुत टाइम हो गया tipson को। अब मैं काम करता हूँ, tipson के अंदर भी ना हल्क वाली पावर्स डाल देता हूँ। अब tipson को भी मैं हल्क बना देता हूँ। तो अब देखना गाइस कितना ज्यादा मजा आने वाला है। तेरी ऐसी की तैसी यहाँ पर। ओ भाई साहब उठ tipson, मैंने तेरे अंदर हल्क वाली पावर डाल दी है, मार इसको पटक पटक के। गाइस tipson ने देखो कैसे भूस भर दिया इसका। और वहां पर देखो एक हेलीकॉप्टर है और ये पुलिस वालों की गाड़ी है। ये बंदे आपस में लड़ाई कर रहे हैं, देखो पुलिस वालों को मार रहे हैं ये बंदे। ओ भाई हल्क ने आकर इन सबको ही मार दिया। इसको उठा के यहाँ पर फेंकता हूँ। ये मेरे ऊपर फायरिंग कर रहे हैं, लेकिन हल्क ने मुझसे पहले ही फेंक दिया इनको। चल हल्क यहाँ से निकल। तो गाइस ये हल्क तो यहाँ से भाग गया, लेकिन यहाँ पर इन सब की देखो कितनी खतरनाक लड़ाई चल रही है। देखो ये पुलिस वाले ना भाई मिलिट्री वाले बंदों के साथ में लड़ रहे हैं। कभी आप लोग ने देखी है मिलिट्री वाले बंदों और पुलिस वालों की लड़ाई? देखो इधर है मिलिट्री वाला बंदा। ओ भाई इसको किसने मार दिया पीछे से? इसको किसी ने पीछे से मारा? कौन है पीछे? ओ भाई गैंगस्टर लोग हैं मैं पीछे। और पुलिस वाले को भी मार दिया। अभी इसकी ऐसी की तैसी अब मैं जाता हूँ वहाँ पर। अब तेरे को नहीं छोड़ूंगा मैं, तेरी ऐसी की तैसी। तूने पुलिस वालों को और मिलिट्री वाले बंदों को मार दिया। यहाँ पर फेंकता हूँ इसको उठाकर मैं। अरे भाई साहब हल्क भी tipson का यहाँ पर कुछ नहीं कर पाया, हल्क भी भाग गया। तो अब tipson की बारी आती है शार्क मछलियों से लड़ने की। क्या ये tipson जीत पाएगा? बट उससे पहले अगर आप लोग भी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर फॉलोअर्स को बढ़ाना चाहते हो तो आज मैं आपको एक वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो आप लोग इस अकाउंट के फॉलोअर्स को देखो 61 है। अब मैं आपको ये फॉलोअर्स बढ़ाकर दिखाता हूँ। तो मैंने इस वेबसाइट का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो जैसे ही आप लोग वहां पर क्लिक करोगे तो डायरेक्टली इस पेज पर आ जाओगे। एंड यहाँ पर आप लोगों को अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का यूजर नेम और पासवर्ड डाल देना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है। अब आपके नंबर पर एक OTP आएगा, आपको उस OTP को यहाँ पर डाल देना है और कंफर्म पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे ही आप लोग यहाँ पर कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का आ जाएगा। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना, इंग्लिश। अब आप लोगों को ऊपर दिखाई दे रहा होगा फॉलोअर। आप लोग यहाँ से काफी चीजें ले सकते हो, लेकिन मैं फॉलोअर्स बढ़ाकर दिखाता हूँ। तो जैसे आप लोग 625 वाले फॉलोअर्स पर क्लिक करते हो तो आप लोग डायरेक्टली इस पेज पर आ जाओगे, ठीक है। अब आपको यहाँ पर अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का यूजर नेम डालना है जिस पर आपको फॉलोअर्स बढ़ाने हैं। तो जैसे कि ये मेरी आईडी है gamer AK54, तो मैं यहाँ पर ये डाल देता हूँ और यहाँ पर फाइंड यूजर पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो ये मेरी प्रोफाइल आ चुकी है। अब आपको मैं अपने फॉलोअर्स दिखाता हूँ कितने हैं। 61 फॉलोअर्स है ना। अब मैं आपको बढ़ाकर दिखाता हूँ फॉलोअर्स, देखना कैसे बढ़ेंगे। तो मैंने यहाँ पर 200 फॉलोअर्स डाल दिए और सेंड कर दिए हैं। तो यहाँ पर ये कुछ सेकंड चल रही है और आप लोग यहाँ पर देखो मेरे 61 थे ना, तो जैसे ही मैंने रिफ्रेश किया तो मेरे 80 फॉलोअर्स हो चुके हैं। मैं फिर से रिफ्रेश करके दिखाता हूँ आप लोगों को। आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हो 129 फॉलोअर्स हो चुके हैं, 130 और 132, 154। भाई एक बार रिफ्रेश करने से कितने ज़्यादा फॉलोअर्स हो चुके हैं। तो इस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाओ और अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर फॉलोअर्स बढ़ाओ।
तो गाइस अभी फिलहाल मैं tipson को लेकर आ चुका हूँ नदी के किनारे। तो अब देखना वो शार्क मछली tipson के ऊपर कैसे अटैक करेंगे। चल tipson फटाफट से पानी के अंदर जा। तो पानी के अंदर तो आ गया tipson. अब देखना ये आ गई तीन तीन शार्क। ओ भाई साहब कितना बुरा मारा, इसने भी पकड़ लिया। ओह भाई भाई कितना गंदा मार रही है ये शार्क मछली, उछाल उछाल के मार रही है ऊपर को। भाई साहब मुझे लगता है ये शार्क मछली tipson को नहीं छोड़ेंगी। ये भाई साहब कितनी खतरनाक खतरनाक शार्क है। आज तो tipson गया, आज नहीं बचेगा tipson. गाइस यहाँ पर तो देखो ये शार्क कितना बुरा अटैक कर रही है, पानी से बाहर आके मार रही है tipson को। ओ गाइस मेरे पास एक आइडिया है, क्यों ना हम लोग एक एक करके इन सारी शार्क को मार डालें। मतलब हम लोग अब पानी के अंदर नहीं जाएंगे, यहाँ पर थोड़ा सा बाहर जाएंगे और एकदम सी बाहर आ जाएंगे। मतलब जैसे शार्क हमारे ऊपर अटैक करने के लिए आएगी ना, तो शार्क पानी से बाहर आ जाएगी, फिर हम लोग उसको पकड़ लेंगे और उसको मार डालेंगे, ठीक है। तो आने वाली होगी यहाँ पर शार्क किनारे। ओ आ गई आ गई। ओ भाई साहब कितना गंदा अटैक किया उसने। आ गई बाहर आ गई। जल्दी Tipson come on come on come on, जल्दी, छोड़ना नहीं शार्क को, पानी के अंदर नहीं जाने देना इसको वापस से। जल्दी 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 come on Tipson Tipson Tipson, मार शार्क को, काट डाल इसको, मार tipson tipson जल्दी, गोली से फायरिंग कर दे। ओके गाइस यहाँ पर देखो tipson ने शार्क को मार डाला। भाई साहब ये ट्रिक बड़ी बढ़िया की है tipson ने। तो जल्दी से आप लोग tipson के लिए यार एक लाइक कर दो। tipson ने अपनी जान पे खेल के इस शार्क को मार डाला, ठीक है, मजे ही आ गए। तो अब हम लोग एक काम करते हैं गाइस, इसी तरह से ना बाकी के शार्क को भी बाहर निकालते हैं, ठीक है, बाहर बुलाते हैं और उनको बाहर बुलाने के बाद इसी तरह से मार डालते हैं। तो चलो गाइस मैं आ चुका हूँ वापस से नदी के किनारे। एक और शार्क आ गई। ओ भाई वो तो चली गई यार पानी के अंदर, मैं बच गया, ठीक है। तो वापस से ट्राई करते हैं हम लोग। मैं पानी के अंदर हूँ और आ रही आ रही आ रही, जल्दी जल्दी tipson बाहर आ जा। ओके भाई फिर से मिस हो गई यार, ये शार्क फिर से अंदर चली गई। हम लोग दोबारा से पानी के किनारे जाते हैं। अरे tipson जल्दी से देख लिया उसने शार्क ने। ओ भाई पकड़ लिया tipson को। tipson जाने मत देना इसको, जल्दी से इसके ऊपर गन से फायरिंग कर दे, जल्दी जल्दी। tipson अभी नदी के किनारे ही है, वो जल्दी फायरिंग कर इसके ऊपर। ओके गाइस शार्क देखो कितनी तेज जा रही है। ओके हम लोग फिर से किनारे पर जाते हैं और जैसे ही आएगी हम लोग वैसे ही एकदम बाहर आ जाएंगे पानी से। ओ भाई एकदम से अटैक कर दिया, वो पानी के अंदर ले गई है तो। अबे भाई पानी के अंदर से तो बहुत जल्दी निकलना है मेरे को, जल्दी जल्दी tipson जल्दी। ओके पानी से बाहर तो ले आई है शार्क, बस पानी के अंदर मत ले जाना। tipson जल्दी से इसके ऊपर फायरिंग कर दे। भाग गई यार वो, इतना तू लेट हो गया यार। tipson आ रही है, जल्दी बाहर आ जा, जल्दी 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 जल्दी। इस बार तो आ गई बाहर। ओ यार मिस हो गई यार tipson. ओके इस बार तो आ गई, बस इस बार आ गई, अब तो गई शार्क तू। मार tipson जल्दी इसके ऊपर फायरिंग कर, इसको जाने मत दे कहीं भी, वरना ये पानी पानी के अंदर भाग जाएगी फिर से। जल्दी जल्दी फायरिंग कर इसके ऊपर।
गाइस यहाँ पर tipson ने शार्क के ऊपर भी फायरिंग कर रखी है। बस ये भी गई। अब ये हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, ये पानी से बाहर आ गई है, इसकी ऐसी की तैसी, छोड़ना मत tipson इसको। तो यहाँ पर देखो गाइस tipson ने भी शार्क को मार डाला, मतलब भाई tipson से पंगा। तो इसी बात पे यार गाइस जल्दी से आप लोग लाइक कर दो। आपको पता है ना tipson कितना ज़्यादा खतरनाक है। tipson ने शार्क मछली को भी मार डाला। अभी यहाँ पर ना पानी के अंदर दो शार्क मछली और घूम रही हैं, तो हम लोग उनको भी पकड़ के लेके आते हैं। यहाँ पर देखो अभी ये जिंदी है, मतलब मूवमेंट कर रही है हल्की हल्की, कहीं ये उठेगी तो नहीं। अगर ये उठ गई तो मैं गया, मैं गया पक्का। तो हम लोग वापस आ चुके हैं नदी के किनारे और यहाँ पर ये आई एक शार्क। जल्दी tipson इसके ऊपर भी कर फायरिंग, जल्दी जल्दी। भाई साहब अभी ऐसा लगता है मेरे को समुद्र के अंदर ना दो दो शार्क और हैं, तो कोई बात नहीं, हम लोग इनको भी पकड़ लेंगे। ये ले गए यार मेरे को पानी के अंदर। ओ जल्दी निकल tipson. भाई कहाँ पर उठाकर फेंका, आ गई बाहर। मार डाल tipson इसको भी, काट डाल जल्दी से, काट दे चाकू से, मार इसको मार। भाई साहब ये शार्क भी गई बस। अब ये यहाँ पर रुक गई, पानी के बाहर आ गई, ये अंदर नहीं जा पाएगी अभी पानी के। tipson इसको यहीं पे काट। ओ भाई इसको होश आ गया और इसने tipson को पकड़ लिया। अबे ये तो पानी के अंदर ले गई tipson को, जल्दी बाहर आ जा tipson, कम ऑन जल्दी। ये तो आने भी नहीं दे रही पानी से बाहर। ये मारा भाई साहब tipson को ऊपर शॉट इस शार्क ने, ऊपर से ऊपर ही अटैक कर दिया tipson को ऊपर। आ गई वो भी बाहर। मार डाल tipson इसको भी, बस तीनों को ठिकाने लगा दे। मार चाकू से इसको, एक काम कर इसको ऊपर गन फायरिंग कर, इसको भी यहीं पे मार डाल। ओ भाई दोनों शार्क को कहाँ पर उड़कर चली गई वे। कोई बात नहीं, पहले तो इस सिंगल शार्क को मार। ये भी भाई मर गई, ये भी बहुत ज़्यादा अपने आप को कुछ बन रही थी। और वो यहाँ से दो बाकी की शार्क कहाँ पर चली गई, लगता है वो ब्लास्ट के साथ उड़कर चली गई। जाकर देखता हूँ कहीं भाई जिंदी तो नहीं हो गई। अगर जिंदी हो गई होगी तो भाई साहब प्रॉब्लम हो जाएगी। हाँ भाई जिंदी हो गई थी, अभी गोली लगी है फिर से मर गई। एक काम करते हैं tipson, इसको ना तू चाकू से काट डाल अपने, इसके 2-3 पीस कर दे, काट। ऐसी मारता है चाकू इसके ऊपर। यार इस शार्क के ऊपर तो चाकू का कोई असर ही नहीं हो रहा, बहुत मोटी और भारी शार्क है ये। तो हम लोग नदी के किनारे चलते हैं चौथी शार्क को पकड़ने के लिए। तो यहाँ पर मैं नदी के किनारे हूँ, आएगी तो वही नदी के किनारे शार्क, और जैसी आएगी उसके ऊपर हेडशॉट मारूंगा। ये रही शार्क, ये रही। जल्दी से tipson अपने हाथों में गन ले ले। हाँ अब इसके ऊपर जरा हेडशॉट मार मार, ये ले एक शूट कर दिया, मार और मार, शूट कर दे। दो, कहाँ पर भाग रही है, कहाँ पर भाग रही है, वो रही है तीन, और ये चौथी गोली लग गई इसके, और पांचवी ये लगी, और छठी भी ये ले, और सातवीं भी ये ले। भाग गई, आ गई आ गई जल्दी। ओ भाई साहब कहाँ पर ठाकर फेंक दिया इसने tipson को। tipson छोड़ना मत इसको, कर इसके ऊपर फायरिंग तगड़ी वाली, ऐसी करता रहे करता रहे। भाग कहाँ पर भागेगी तू, बचने की तो है नहीं तो tipson के हाथों से, मुझे पता है। जल्दी से आ जा, ये आ गई आ गई, जल्दी बाहर आ जा tipson, जल्दी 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 जल्दी, फायरिंग कर जल्दी, फायरिंग फायरिंग फायरिंग, बहुत तगड़ी फायरिंग। बस tipson ये मरने वाली है, बस तू ऐसी मेहनत करता रहे। और गाइस यार आप लोग यहाँ तक वीडियो को देख रहे हो तो यार प्लीज़ यार आप लोग एक लाइक कर दो यार, ठीक है। ओ शार्क ले गई यार tipson को उठाकर, ये तो पानी के अंदर ले आई tipson को। जल्दी बाहर निकल tipson, अरे जल्दी। <laughs> अब तो तू नहीं बचेगा लगता है tipson, नहीं बचेगा तू। इस शार्क के ऊपर देखो गाइस गोलियों के कितने ज़्यादा निशान है।
ये शार्क ज़्यादा ही खूंखार है, एक बार मेरे को बाहर निकाल दे। इस शार्क ने मेरे को बाहर निकाल दिया और ये यहाँ पर अटक गई। बस अब तो गई है, खून ही खून हो चुका है पानी के अंदर। और गाइस tipson ने यहाँ पर इस शार्क को भी मार डाला। भाई साहब बहुत ज़्यादा बन रही थी ये शार्क अपने आप को, कितनी खतरनाक है ये, पानी के अंदर चली गई ये शार्क। चलो गाइस अभी हम लोग यहाँ से फटाफट से निकलते हैं। हम लोगों ने सारी शार्क को मार डाला। tipson यार बहुत ज़्यादा मजबूत है। और यहाँ पर देखो आप लोग, मैंने tipson के लिए एक रोल्स रॉयस ली थी, कितनी ज़्यादा मस्त लग रही है। अब tipson के पास भी अपनी खुद की कार हो चुकी है। rope hero के पास है KTM और tipson के पास है रोल्स रॉयस। तो अब मैं इस रोल्स रॉयस को लेकर चलता हूँ रेलवे ट्रैक पर। मैं एक बार इस रोल्स रॉयस को चेक करना चाहता हूँ कि ये कितनी ज़्यादा मजबूत है, मतलब ट्रेन को रोक पाएगी या फिर नहीं। मतलब यार इस रोल्स रॉयस का इतना अच्छा कंट्रोलर नहीं है, बिगड़ रहा है कंट्रोलर। और देखो गाइस पीछे की साइड से ना ट्रेन आ रही है, तो मैं कार को घुमाता हूँ और ये हुई टक्कर। भाई साहब ट्रेन ने पेल दिया, बट रोल्स रॉयस इसके ट्रेन के सामने आती जा रही है, आती जा रही है, कुछ नहीं बिगाड़ पाई भाई रोल्स रॉयस भी ट्रेन का। एक काम करते हैं, ऐसे खड़ी कर देते हैं अपनी रोल्स रॉयस को। अब देखते हैं क्या करेगी ट्रेन। ओ भाई पेलती जा रही है, मैंने तो ब्रेक लगा रखे हैं, मैंने ब्रेक लगा रखे हैं कार के, लेकिन ट्रेन पेलती जा रही है भाई साहब, धकेलती जा रही है, रुकी नहीं है ट्रेन। मुझे लगता है ये नहीं रुक पाएगी ट्रेन। चल बस tipson रहने दे। अब गाइस हम लोग ना लॉस सैंटोस में तबाही मचाते हैं। ये बंदे ना मेरे ऊपर अटैक कर रहे हैं, देखो अभी देखो कितना मजा आएगा। देखो ये ट्रक वाला आया, मैं इससे ट्रक छीनता हूँ पहले तो। ये देखो ट्रक वाला तो मुझे ट्रक, मेरे ट्रक लेने से पहले ही उतर गया ट्रक से बाहर। देखो ट्रक वाला ना उन बंदों को मार रहा है जाकर जो मुझे मार रहे थे। अब ये बंदा आया, इसने मुझे ट्रक से बाहर निकाल के फेंक दिया। ये देखो गाइस वो ट्रक वाला इन बंदों को कैसे मार रहा है, मुझे लगता है मेरी हेल्प करने के लिए आया है। ये बंदा क्यों पीट रहा है भाई मुझे ज़बरदस्ती के। और ये लो भाई अब ट्रक वाले को भी मुझ पर गुस्सा आ चुका है, ट्रक वाला भी भाई मुझे मारने की कोशिश कर रहा है। अब देखो ए वो आया मेरे पास, तो मैं काम करता हूँ, क्यों ना यहाँ से ये रेंज रोवर कार, मतलब रेंज रोवर के दिखने वाली जैसी कार के अंदर बैठकर यहाँ से भाग जाऊँ। चल बेटा निकल यहाँ से। ओके मैंने यहाँ पर ये कार छीन ली है। ये कार यार गाइस सेम ना रेंज रोवर के जैसी लग रही है मुझे, आप लोग कमेंट बॉक्स में जाकर बताओ। और यहाँ पर देखो मैंने कैसी तबाही मचा रखी है। हैप्पी दिवाली सबको, हैप्पी दिवाली। यहाँ पर देखो tipson ने पटाखे वाली गन ले ली है जो मैंने पहले ली थी हैप्पी दिवाली वाली। तो इनके ऊपर शूट करता हूँ मैं कारों के, और ये लग गई है आग। ओ भाई ठोकर चली गई, लड़की ठोकर चली गई हमारे tipson को। और यहाँ पर देखो मैंने कैसी आग लगा रखी है, इसके अंदर भी लगाता हूँ आग। ये ट्रक कहाँ पर लेकर जा रहा है? चलो अब और भी जल जाएगा। इस कार के अंदर भी लगाते हैं लाल वाली वैन के अंदर आग। इसके अंदर भी लग गई, इसका ड्राइवर तो उसको छोड़ के भाग गया। ये यहाँ पर आग बुझाने वाली मशीन आई है, तो इसके ऊपर भी देखो अभी आग कैसे लगने वाली है। और ये लगी इसके ऊपर भी आग, ये ब्लास्ट होएगी बहुत तगड़ी यहाँ पर, और हो गई ब्लास्ट, फट गई ये भी। <laughs> tipson के पास गाइस आग लगाने वाली RPG, मतलब पटाखे वाली रॉकेट लॉन्चर। और यहाँ पर देखो कितनी ज़्यादा कारें हैं।
tipson ने कैसे आतंक उतार रखा है। तो यार गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही, एंड I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस वीडियो में मैं इतना कुछ तो नहीं कर पाया जैसा कि मैंने आपको थंबनेल पर दिखा रखा था, बट यार मैंने फिर भी इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत की है, इतनी अच्छी नहीं बन पाई, फिर भी कोई बात नहीं यार। आप लोग इस वीडियो को एक लाइक कर दो और चैनल पर पहली बार इस वीडियो को देख रहे थे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। फिर मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, एंड तब तक के लिए बाय बाय, गुड बाय।